महाराष्ट्र के ex-chief secretary sitaram kunte को लेकर अभी-अभी एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि आप सबको पता है कि anil deshmukh के मनी लॉन्ड्रिंग केस में छानबीन कर रही एजेंसी ईडी के द्वारा कुछ टाइम पहले sitaram kunte को समन किया गया था। उनको ईडी ऑफिस में पूछताछ के लिए बुलाया गया था, लेकिन समय न होने की वजह से sitaram kunte जो है वो ईडी ऑफिस नहीं पहुंचे थे और वो जो है उन्होंने अपना स्टेटमेंट ईडी ऑफिस में जाके नहीं दर्ज करवाया था। लेकिन अभी-अभी sitaram kunte को लेकर एक अपडेट आ रही है, जहां पर बताया जा रहा है कि sitaram kunte finally ED office पहुंच चुके हैं और इस टाइम उनसे उनका स्टेटमेंट जो है वो दर्ज करा रही है, वो भी ईडी की टीम। ईडी की टीम जो भी anil deshmukh केस में क्वेश्चन पूछना है वो उनसे पूछ रही है और ऐसा चांसेस नहीं है कि इनको जो है ईडी की टीम गिरफ्तार करे, लेकिन कुछ कहा नहीं जा सकता। जैसे कि पिछले काफ़ी टाइम से ईडी की टीम लगातार कार्रवाई कर रही है, तो हो सकता है कि ऐसा कुछ कार्रवाई भी हो सकती है, लेकिन गिरफ्तारी के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि ईडी के द्वारा भी पहले बोला गया था कि वो जो है anil deshmukh का मनी लॉन्ड्रिंग और ट्रांसफर पोस्टिंग केस से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन बस पूछना चाहते हैं sitaram kunte से। इसी सिलसिले में वो उन्होंने इनको जो है समन किया था। अब देखते हैं शाम तक कि क्या अपडेट आती है, लेकिन ये जरूर दावा किया जा रहा था कि कई बड़ी बड़े मंत्रियों का नाम जो है इनसे जब पूछताछ होगी तो हो सकता है कि कई बड़े मंत्रियों का नाम ईडी के सामने खुल जाए। अब देखते हैं जब ईडी के द्वारा इसमें कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया जाएगा उसके बाद ही कंफर्म होगा कि आखिरकार इनके द्वारा क्या खुलासा किया गया है। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।